दोस्तों आज हम लोग कंपेयर करने वाले हैं स्मॉल कैप कैटेगरी के दो बहुत ही अच्छे mutual funds को, axis small cap fund और SBI small cap funds. ये दोनों ही फंड्स अपनी कैटेगरी में बहुत अच्छी रिटर्न्स दे रहे हैं। तो काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स के मन में ये कंफ्यूजन रहती है कि इनमें से कौन सा फंड बेटर है इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो इस वीडियो में हम डिटेल में इन फंड्स की बात करेंगे, इनकी रिस्क रेशियोज देखेंगे, सेक्टर एलोकेशन देखेंगे और एंड में मैं आपको इनकी रिटर्न्स भी दिखाऊंगा। और एंड में सबसे मैं आपको बताऊंगा कि मेरे हिसाब से किस टाइप के इन्वेस्टर्स के लिए कौन सा फंड ज्यादा बेटर है। तो आइए देख लेते हैं ये वीडियो।
तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम इन दोनों फंड्स के डायरेक्ट प्लान की लॉन्च की बात करें तो एक्सिस स्मॉल कैप लॉन्च हुआ था नवंबर 2013 में, वहीं SBI small cap launch हुआ था जनवरी 2013 में। वहीं दोस्तों अगर यहाँ पर मैं इसके एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करता हूँ तो एक्सिस स्मॉल कैप का जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो 7300 करोड़ के आसपास चल रहा है और SBI small cap का जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो 10,000 करोड़ के आसपास हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप एक स्मॉल कैप फंड के एंगल से देखते हैं तो इन दोनों का ही एसेट अंडर मैनेजमेंट शायद आपको ज़्यादा लग सकता है, लेकिन जो अभी मार्केट की कंडीशंस है, मार्केट की सिचुएशन है, आपको वो भी समझना पड़ेगा। उसके हिसाब से ये एसेट अंडर मैनेजमेंट अभी काफ़ी ज़्यादा मैनेजेबल लग रहा है। वहीं दोस्तों अगर हम इनकी मार्केट कैप वाइज एलोकेशन पे बात करें तो सबसे पहले अगर हम एक्सिस स्मॉल कैप की बात करते हैं तो इसने लार्ज कैप कंपनीज में 2.32% पैसा लगाया हुआ है, वहीं मिड कैप कंपनीज में 29% पैसा और स्मॉल कैप कंपनीज में सबसे ज़्यादा 61% पैसा। और अगर हम SBI small cap की बात करें तो ये लार्ज कैप कंपनी में कोई पैसा नहीं लगा रहा है। मिड कैप कंपनी में ये काफ़ी अच्छा खासा एलोकेशन आप देख सकते हैं 40% के आसपास और स्मॉल कैप कंपनीज में भी 56% के आसपास। तो अगर हम यहाँ पर एसेट एलोकेशन देखते हैं मार्केट कैप वाइज तो स्लाइटली जो रिस्क है वो एक्सिस स्मॉल कैप ज़्यादा ले रहा है, क्योंकि एक्सिस स्मॉल कैप ने स्मॉल कैप में ज़्यादा एलोकेशन यहाँ पर किया हुआ है। वहीं दोस्तों अगर हम इनके एक्सपेंस रेशियोज पे बात करें तो एक्सिस स्मॉल कैप की जो एक्सपेंस रेशियो है वो सिर्फ 0.38% चल रही है, जो कि काफ़ी कम है, काफ़ी कम पैसा ये फंड अपने इन्वेस्टर से चार्ज कर रहा है। वहीं अगर हम SBI small cap की यहाँ पर बात करते हैं तो इसकी एक्सपेंस रेशियो थोड़ी हायर साइड पे अभी देख सकते हैं, 0.82% के आसपास की एक्सपेंस रेशियो इसकी चल रही है। हालांकि कैटेगरी एवरेज से इसकी भी कम है, लेकिन अगर आप यहाँ पर कंपेयर करेंगे एक्सिस स्मॉल कैप को SBI small cap से तो आप देख सकते हैं आधी से भी कम यहाँ पर expense ratio Axis small cap की चल रही है। वहीं दोस्तों अब अगर हम इनकी रिस्क रेशो से इन दोनों फंड्स के इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी के बारे में कुछ समझे तो सबसे पहले अगर हम एक्सिस स्मॉल कैप की बात करते हैं तो इसका स्टैंडर्ड डेविएशन 23.24 के आसपास चल रहा है, शार्प रेशो इसका 1.17 है, वहीं टर्नओवर रेशो इसका 22% के आसपास है। वहीं SBI small cap का स्टैंडर्ड डेविएशन 23.95 है, शार्प रेशियो इसकी 0.95 है और टर्नओवर रेशियो इसकी 32% के आसपास है। तो दोस्तों स्टैंडर्ड डेविएशन किसी भी फंड का हमें ये बताता है कि एक फंड कितना वॉलेटाइल है रिटर्न देने के मामले में, और ये स्टैंडर्ड डेविएशन जितना कम होता है उतनी ही ज़्यादा एक फंड की स्टेबिलिटी दिखाता है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन SBI और एक्सिस दोनों का ही लगभग एक जैसा दिख रहा है, हालांकि एक्सिस स्मॉल कैप यहाँ पर स्लाइटली बेटर स्टैंडर्ड डेविएशन के साथ नजर आ रहा है। वहीं अगर हम शार्प रेशियो की बात करते हैं दोस्तों, शार्प रेशियो किसी भी फंड का हमें ये बताता है कि एक फंड कितना बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दे पा रहा है, यानी कि कम रिस्क लेकर ज़्यादा रिटर्न, और ये जितनी ज़्यादा होती है उतनी एक फंड की बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दिखाती है। तो यहाँ पर भी एक्सिस स्मॉल कैप की जो शार्प रेशियो है वो काफ़ी बेटर हमें दिख रही है SBI small cap से अगर हम इसे कंपेयर करते हैं। वहीं दोस्तों टर्नओवर रेशियो हमें ये बताता है कि एक फंड अपने पोर्टफोलियो में कितना ज़्यादा फ्रीक्वेंटली बाय और सेल कर रहा है, और जितनी कम टर्नओवर रेशियो होती है उतनी एक बेटर फंड की long term buy and hold की स्ट्रेटेजी को ये दिखाता है। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे एक्सिस स्मॉल कैप की जो टर्नओवर रेशियो है वो सिर्फ 22% है, वहीं SBI small cap की 32%। तो दोस्तों टर्नओवर रेशियो इन दोनों ही फंड्स की काफ़ी कम है, काफ़ी अच्छी है, यानी कि ये दोनों ही फंड्स अपने फंड में कंपनीज को ऐड करते हैं लॉन्ग टर्म के विजन के साथ। और एक स्मॉल कैप फंड के लिए बहुत अच्छी बात होती है कि अगर कोई स्मॉल कैप फंड कंपनीज को ढूंढ पाता है जो वो लंबे टाइम तक अपने पोर्टफोलियो में रख सके, यानी कि वो एक अच्छी रिसर्च के बाद ही उन कंपनीज को ऐड कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों रिस्क रेशियोज इन दोनों की ही अच्छी है, लेकिन comparatively Axis small cap far better यहाँ पर दिख रहा है। अब दोस्तों अगर हम इनकी सेक्टर वाइज एलोकेशन पे बात करें तो अगर हम पहले एक्सिस स्मॉल कैप की बात करते हैं तो इसने सबसे ज़्यादा पैसा कंस्ट्रक्शन सेक्टर में लगाया हुआ है 20% के आसपास। उसके अलावा टेक्नोलॉजी, केमिकल्स, FMCG और फाइनेंशियल सेक्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये चीज़ मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि एक स्मॉल कैप फंड अगर किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में बहुत ज़्यादा एलोकेशन नहीं कर रहा है 30-40% के आसपास, तो ये एक बहुत अच्छी बात होती है, क्योंकि एक स्मॉल कैप कंपनीज है, स्मॉल कैप कंपनीज में इन्वेस्टमेंट हो रही है, तो वहाँ पर किसी एक सेक्टर में अगर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो जाता है तो एक रिस्क बहुत ज़्यादा ले लेता है वो फंड। तो यहाँ पर इसने किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं की हुई। वहीं दोस्तों SBI small cap की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर भी आप यही देखेंगे कि किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में बहुत ज़्यादा एलोकेशन यहाँ नहीं है। सबसे ज़्यादा एलोकेशन कंज्यूमर ड्यूरेबल में है 14.7% के आसपास। उसके अलावा कंस्ट्रक्शन, केमिकल इंजीनियरिंग और FMCG sector यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। और अगर हम इन दोनों का कंपैरिजन करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 2 से 3 सेक्टर यहाँ पर कॉमन दिख रहे हैं, कंस्ट्रक्शन, केमिकल और FMCG sector. अब दोस्तों अगर हम इनकी कंपनीज पे बात करते हैं टॉप 10, तो एक्सिस स्मॉल कैप की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा एलोकेशन टाटा एलेक्सी में इन्होंने किया है 5.59% के आसपास।
उसके अलावा Galaxy Surfactant, Brigade Enterprises, JK Lakshmi Cement और CCL products जैसी कंपनीज यहाँ पर आप देख सकते हैं। वहीं नारायण हृदयालय, फाइन ऑर्गेनिक इंडस्ट्रीज जैसी कंपनीज भी यहाँ पर आपके पोर्टफोलियो में शामिल है। यहाँ पर भी दोस्तों मैं वही चीज़ आपको दोबारा रिपीट करना चाहूँगा कि जैसे सेक्टर में किसी एक में बहुत ज़्यादा एलोकेशन एक अच्छी बात होती है, वहाँ पर ऐसा ही कंपनीज में भी होता है कि किसी एक पर्टिकुलर कंपनी में बहुत ज़्यादा अगर एलोकेशन नहीं है तो एक ये काफ़ी अच्छी बात है कि ये फंड रिस्क कम ले रहा है, किसी एक पर्टिकुलर कंपनी में 10-12% एलोकेशन नहीं है। वहीं दोस्तों अगर हम SBI small cap fund की बात करें तो इसने अपना सबसे ज़्यादा पैसा कार्बोरंडम यूनिवर्सल में लगाया हुआ है 4.43% के आसपास। उसके अलावा हडसन एग्रो प्रोडक्ट्स में 4%, ब्लू स्टार में भी 3.57%, फिनोलेक्स इंडस्ट्री और एल्गी इक्विपमेंट में भी 3% के आसपास यहाँ पर पैसा दिख रहा है। और उसके अलावा दोस्तों V Guard industry, Sheela foam, JK cement, Rosary Biotech जैसी कंपनीज यहाँ पर आपको दिख रही हैं। तो इन दोनों ही फंड्स की जो एक स्ट्रेटेजी है वो लगभग यही दिख रही है कि इन दोनों ही फंड्स ने किसी एक पर्टिकुलर कंपनी पे या किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर पे बहुत ज़्यादा एलोकेशन नहीं करके चल रहे हैं और ये दोनों ही फंड्स कंपनीज को लंबे टाइम के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रहे हैं। अब दोस्तों कई लोगों का सवाल आता है कि क्या ये दोनों ही फंड्स एक्सिस स्मॉल कैप और SBI small cap को अपने पोर्टफोलियो में शामिल किया जा सकता है या नहीं। तो उसके लिए दोस्तों इनके आपस की ओवरलैपिंग हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो दोस्तों एक्सिस स्मॉल कैप ने 59 कंपनीज में पैसा लगाया हुआ है, वहीं SBI small cap ने 50 कंपनीज में। और यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि इन दोनों के जो कॉमन शेयर्स हैं वो सिर्फ 14 शेयर्स हैं और अगर हम ओवरलैपिंग की बात करते हैं तो 27 to 29% overlapping यहाँ पर दिख रही है। तो दोस्तों अगर आप लोग इन दोनों ही फंड्स में पैसा लगाना चाहते हैं तो कोई दिक्कत यहाँ पर मुझे नहीं लग रही है क्योंकि यहाँ पर ओवरलैपिंग बहुत कम है। लेकिन आपको ये चीज़ याद रखनी है कि अगर आप दो फंड्स में पैसा लगाते हैं तो आपका रिस्क बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि आप लगभग 100 स्मॉल कैप कंपनीज में अपना एक्सपोजर ले लेंगे। तो वो चीज़ आप हमेशा याद रखें अगर आप एक से ज़्यादा स्मॉल कैप कंपनीज में पैसा लगाते हैं। अब दोस्तों अगर हम इनकी रिटर्न्स पे बात करते हैं तो सबसे पहले अगर हम बात करें इनके वन टाइम इन्वेस्टमेंट की रिटर्न्स पे, तो अगर आपने एक साल पहले इन दोनों ही फंड्स में पैसा लगाया होता तो वो पैसा लगभग सेम आपका दिख रहा है, 10,000 रुपये लगाए हुए आपके 17,000 के आसपास इन दोनों ही फंड्स ने कर दिए हैं। वहीं दोस्तों अगर हम 5 सालों में बात करते हैं, 5 सालों में जो आपका पैसा है वो एक्सिस स्मॉल कैप ने 27,000 के आसपास बना दिया है, वहीं SBI small cap ने 28,000 के आसपास। यानी कि 5 सालों में दोस्तों इन दोनों ही फंड्स ने लगभग एक जैसी ही रिटर्न आपको जनरेट करके दी है, 22 से 23% के आसपास की। वहीं दोस्तों अगर आपने इस फंड की इंसेप्शन में ही पैसा लगा दिया होता तो यहाँ पर एक मेजर डिफरेंस आपको मिल जाता है। SBI small cap ने बहुत अच्छी रिटर्न दी है अगर हम उसको एक्सिस स्मॉल कैप से कंपेयर करें। एक्सिस स्मॉल कैप ने 26% की रिटर्न दी है, वहीं SBI small cap ने 28% की रिटर्न दी है। यहाँ पर दोस्तों मैं अमाउंट को कंपेयर नहीं करूंगा क्योंकि दोनों का इंसेप्शन अलग अलग था।
SBI small cap जनवरी 2013 में लॉन्च हुआ था, वहीं एक्सिस स्मॉल कैप लगभग 10 महीने बाद नवंबर 2013 में लॉन्च हुआ था। अब दोस्तों अगर हम बात करें SIP पे रिटर्न पे, तो अगर आपने इन दोनों ही फंड्स में 1000 रुपये पर मंथ की SIP कराई होती तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 सालों में एक्सिस स्मॉल कैप ने 30% के आसपास की रिटर्न आपको जनरेट करके दी है, यानी कि आपका लगाया हुआ 60,000 रुपये 5 सालों में इसने 1,26,000 के आसपास बना दिया है। वहीं SBI small cap ने 28% के आसपास की रिटर्न दी है, आपका लगाया हुआ 60,000 रुपीज इसने 1,21,000 बना दिया है। तो रिटर्न इन दोनों ही फंड्स ने यहाँ पर काफी अच्छी दी है। अब दोस्तों बात आती है कि इन दोनों में से अगर मुझे एक फंड चूज करना हो तो कौन सा फंड वो मुझे लगता है जो इन दोनों में बेटर फंड है। तो उसके लिए दोस्तों इनकी हम रोलिंग रिटर्न्स एक बार ही देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम एक्सिस स्मॉल कैप की रिटर्न्स को कंपेयर करते हैं SBI small cap की रिटर्न से, तो अगर हम पिछले 3 सालों की रिटर्न्स यहाँ पर कंपेयर करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक्सिस स्मॉल कैप ने फार बेटर रिटर्न दिए in comparison to SBI small cap. और दोस्तों जो इंपॉर्टेंट बात जो मुझे हमेशा लगती है, मैं आपको कोशिश करता हूँ समझाने की, कि जब बुरा वक्त आता है किसी भी फंड का तो वो कितना ज़्यादा गिरता है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें मार्च 2020 की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जब मार्च 2020 आया था तो एक्सिस स्मॉल कैप ने 1.5 सालों में अपने -2% की रिटर्न दी थी, वहीं SBI small cap ने -16% की रिटर्न दी थी। यानी कि दोस्तों जब बुरा वक्त आया था तो SBI small cap in comparison to Axis small cap बहुत ज़्यादा गिर गया था। तो यहाँ पर ये चीज़ मुझे एक्सिस स्मॉल कैप की बेटर लग रही है। अब दोस्तों अगर हम यहाँ पर 5 सालों की रिटर्न एक बार ही देखें, दोस्तों यहाँ पर अगर हम 5 सालों की रिटर्न देखते हैं तो 5 सालों में आप देख सकते हैं लगभग इन दोनों ही फंड्स ने एक जैसी रिटर्न दी है। उसका रीजन दोस्तों यहाँ पर यह है कि कुछ टाइम के लिए SBI small cap ने बहुत ही ज़्यादा अच्छी रिटर्न यहाँ पर दी थी। आप यहाँ पर देखेंगे एक पीरियड ऐसा आया था कि SBI small cap ने लगभग 2 गुनी रिटर्न एक्सिस स्मॉल कैप के कंपैरिजन में दी थी। तो वो एक छोटा सा पीरियड ऐसा आया था जिसमें SBI small cap ने बहुत ही ज़्यादा अच्छी रिटर्न्स दी थी और वो इसकी 5 सालों की रिटर्न पे इम्पैक्ट आपको देखने को मिल रहा है। और दोस्तों अगर आप लोगों को भी ऐसे ही tickertape के थ्रू कंपैरिजन करना हो तो tickertape का Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब दोस्तों बात आती है इन दोनों फंड्स में से कौन सा फंड मुझे बेटर लगता है। हालांकि दोस्तों ये दोनों ही फंड्स काफ़ी अच्छे फंड है, काफ़ी अच्छी रिटर्न काफ़ी लंबे टाइम से दे रहे हैं, लेकिन अगर कोई एक फंड मुझे चूज करना हो तो यहाँ पर मैं एक्सिस स्मॉल कैप को चूज करूंगा। उसके 3 मेजर रीजन है। पहला रीजन, इसकी एक्सपेंस रेशो काफी कम है in comparison to SBI small cap. दूसरा, जो इसकी रिस्क रेशो है वो भी बेटर दिख रही है अगर हम इसको SBI small cap से कंपेयर करते हैं। और तीसरा दोस्तों, जो रिटर्न की कंसिस्टेंसी है वो एक्सिस स्मॉल कैप की बेटर लगती है। हालांकि 5 सालों में अगर हम देखते हैं दोनों ने ही सेम रिटर्न दी है, लेकिन अगर हम रोलिंग रिटर्न्स यहाँ पर देख रहे हैं तो आप देख सकते हैं SBI small cap का एक पीरियड ऐसा आया था जब उसने बहुत अच्छी रिटर्न दे दी थी और जब बुरा टाइम आया था तो उसने बहुत खराब रिटर्न्स भी दे दी थी। वहीं एक्सिस स्मॉल कैप एक ऐसा फंड है जो काफ़ी स्टेबिलिटी से अभी तक परफॉर्म कर रहा है अगर हम 5 सालों की बात करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप स्मॉल कैप फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको याद रखना है कि रिस्क आपका बहुत ज़्यादा होना चाहिए और जो टाइम हॉरिजॉन है वो भी 8 से 10 साल के लिए होना चाहिए। मेरी तरफ से दोस्तों आज इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको हेल्प मिली होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।